हेलो एवरीवन, मैं हूँ सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहाँ आज हम लोग देखने वाले हैं रेशनल नंबर चैप्टर नाइन। और ये जो वीडियो है ये क्लास सेवेंथ के बच्चों के लिए है, जो क्लास सेवन में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ये देखेंगे कि रेशनल नंबर किसे कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, a rational number is defined as a number that can be express in the form of p by q, where p and q are integer and q is not equal to zero। मतलब कि किसी भी नंबर को अगर हम लोग p by q form में लिख सकते हैं, जहां की शर्त यह है कि नीचे का जो नंबर होगा वो जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। मतलब कि अगर मैं one two one by two लिखूं तो it is a rational number, अगर मैं फाइव बाय फोर लिखूं तो it is a rational number, मगर अगर मैं फाइव बाय जीरो अगर लिख दूं तो it is not a rational number. ये चीज पे ध्यान देना होगा आप लोगों को। और एक चीज यहाँ पे मैं बता दूं कि जो भी नंबर मैं अगर लिखता हूँ, अगर मैं फाइव लिखता हूँ तो it is also a rational number, because five के नीचे में भी क्या होता है, वन होता है। आप सबको पता होना चाहिए कि हर एक नंबर के नीचे में वन होता है, हर एक नंबर के नीचे में क्या होता है, वन होता है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि मैं हर एक नंबर को रेशनल नंबर तो नहीं कह सकता हूं, मगर अगर मैं कुछ नंबर्स का बात करूं, जैसे कि आप सब स्कूल गए थे तो आप लोग सीखे one two three four dot dot dot, जिसको हम नेचुरल नंबर कहते हैं, है ना, और इसी को हम लोग काउंटिंग नंबर भी कहते हैं। तो हर एक नेचुरल नंबर के नीचे में क्या है, वन है। हर एक नेचुरल नंबर के नीचे में क्या है, वन है। उसी प्रकार से अगर इस सारे नंबर में मैं जीरो ऐड कर दूं और फिर से इन नंबरों को लिखूं zero one two three four, तो अब ये जो नंबरों का समूह बना है, ग्रुप ऑफ नंबर बना है, ये होल नंबर कहलाएगा। क्या कहलाएगा, होल नंबर। और यहाँ पे भी देखिए जीरो के नीचे में भी वन है, इसके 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 नीचे में भी वन है। उसी प्रकार से अगर मैं आप यहाँ पे इंटीजर्स लिखूं, जैसे कि माइनस वन लिख देता हूँ, माइनस टू लिख देता हूँ, माइनस थ्री लिख देता हूँ, माइनस फोर लिख देता हूँ, फिर मैं यहाँ पे वन टू थ्री फोर लिख दूँ, तो आप सबको पता है कि अभी ये जो नंबरों का समूह बना है, जो ग्रुप बना है, इनको हम क्या कहेंगे, इंटीजर्स कहेंगे। क्या कहेंगे, इंटीजर्स कहेंगे। और जीरो से इधर इस तरफ जाने वाला, राइट साइड की तरफ जो नंबर बढ़ रहा है, इनको हम पॉजिटिव इंटीजर्स कहते हैं और इधर लेफ़्ट तरफ़ जो बढ़ रहा है ज़ीरो का इस तरफ़, उसको हम लोग नेगेटिव इंटीजर्स बोलते हैं। और जिस प्रकार से मैंने आपको बताया कि इन नंबर्स के नीचे में वन होता है, वन होता है, वन होता है, वन होता है, इसके नीचे में भी वन होता है, उसी प्रकार से इसके नीचे में भी वन होगा, इसके नीचे में भी वन होगा, इसके नीचे में भी होगा, इसके नीचे में भी वन होगा। ठीक है? तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि चाहे नेचुरल नंबर हो, चाहे आपका नेचुरल नंबर हो, चाहे होल नंबर हो, चाहे आपका इंटीजर नंबर हो इंटीजर हो, इन सबको हम लोग रेशनल नंबर बोल सकते हैं, क्योंकि हर एक नंबर को हम लोग p by Q form में रिप्रेजेंट कर सकते हैं इन सबको, ठीक है ना? तो I hope कि आप सबको ये तो समझ में आ गया होगा कि रेशनल नंबर किसको बोलते हैं। और दूसरा चीज जो याद रखना है आप लोगों को कि कोई भी रेशनल नंबर जब हम लोग लिखते हैं, जैसे मैं यहाँ पे सेवन बाय टू लिखूं तो ऊपर वाला जो पार्ट है, जो नंबर है, उसको हम लोग न्यूमिनेटर कहते हैं और नीचे वाला जो नंबर है इसको हम लोग डिनोमिनेटर कहते हैं, डिनोमिनेटर कहते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज हम लोग को क्या समझना है, यहाँ पे हम लोग ये समझ गए। अब हम लोग समझेंगे कि इक्विवेलेंट रेशनल नंबर किसे कहा जाता है। तो पहले यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिखा है कि ये rational number can be written with different numerator number, मतलब रेशनल नंबर को हम लोग डिफरेंट न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर नंबर से लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे मैंने एक नंबर लिया है वन बाय टू और उसके बाद में इनको मैं टू और टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। देखिए मतलब इस प्रकार से दोनों तरफ टू से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूँ तो एक नया नंबर मिलेगा मेरे को, नया न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का वैल्यू मिल रहा है टू बाय फोर। फिर नेक्स्ट में यही न्यूमरेटर, यही वाला rational number one by two को मैं थ्री थ्री से मल्टीप्लाई जब कर रहा हूँ तो मेरे को नया वैल्यू मिल रहा है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का। और फिर यही वाला rational number one by two को ही जब मैं फोर बाय फोर से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो मेरे को फिर अगेन न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का अलग सा एक वैल्यू मिल रहा है, ठीक है। इन सारे वैल्यूज में एक क्या बात है कि ये जो वन बाय टू है ये टू बाय फोर के साथ बराबर है और ये थ्री बाय सिक्स के साथ बराबर है और ये आपका फोर बाय एट के साथ बराबर है। मतलब ये चारों आपस में क्या है, एक तरह से इक्वल ही है, मगर इनको हम इक्वल नहीं कहकर क्या कहेंगे, इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बोलेंगे। क्या बोलेंगे, इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बोलेंगे। और क्यों बोलेंगे वो भी मैं भी आपको जस्ट दिखा देता हूँ। एक बार मैं इसे पढ़ देता हूँ कि such rational number that are equal to each other is said to be equivalent rational number.
अब ऐसा क्यों कहा जाता है? देखिए, अगर इसको मैं काट के शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखूं टू बाय फोर को, तो काटने पर यहाँ पे वन बाय टू मिलेगा। इसे भी अगर मैं काट के शॉर्टेस्ट फॉर्म में कर दूं तो यहाँ पे भी वन बाय टू मिलेगा, और इसे भी मैं काट के अगर शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिख दूं तो वन बाय टू मिलेगा। अब आपको समझ में आया one by two is equal to one by two is equal to one by two is equal to one by two. तो इस तरह से ये जो नंबर्स है ये आपस में क्या है, इक्वल है, और इस प्रकार का नंबर्स को हम लोग क्या कहते हैं, इक्विवेलेंट रेशनल नंबर कहते हैं। ठीक है, अब उसके बाद अब आगे में अगर आपको रेशनल नंबर को नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करने को कहा जाए तो आप कैसे कहेंगे? नॉर्मली क्या होता था, जब आपको वन रिप्रेजेंट करने को कहा जाता था तो सिंपली आप क्या करते थे, वन वाला पॉइंट में जाते थे और एक डॉट पुट कर देते थे और रिप्रेजेंट कर देते थे। उसके बाद जब आपको माइनस वन बोला जाता था तो आप माइनस वन में रिप्रेजेंट कर देते थे। बट मान लीजिए कि अगर मैं आपको बोलूं कि वन बाय टू को आपको रिप्रेजेंट करना है नंबर लाइन में, वन बाय टू, तो सबसे पहले तो आपको ये देखना होगा कि ये जो वन बाय टू है ये कहाँ पे लाई कर रहा है, कौन सा दो नंबर के बीच का ये नंबर है। तो देखिए एक चीज मैं आपको बता दूं कि जब भी आपको नीचे वाला नंबर ज्यादा मिलता है, नीचे वाला नंबर कभी भी बड़ा मिलता है, मतलब कि मैं ऐसे भी कह सकता हूं कि जो डिनोमिनेटर होगा अगर वो आपको ग्रेटर होगा न्यूमरेटर से, डिनोमिनेटर जब भी क्या होगा, ग्रेटर होगा न्यूमरेटर से, तो आप समझ जाइएगा कि नंबर जो होगा वो आपका जीरो से वन के बीच में लाई करेगा, अगर वो एक पॉजिटिव नंबर है, अगर वो एक पॉजिटिव नंबर है। और इसी प्रकार से अगर डिनोमिनेटर जो है वो ग्रेटर है न्यूमरेटर से और जो नंबर है, मतलब सोचिए अगर वो नेगेटिव है, अगर वो नेगेटिव नंबर है तो इसका मतलब है कि वो कहाँ पे लाई करेगा, वो माइनस वन से लेकर जीरो के बीच में लाई करेगा, वो माइनस वन से लेकर जीरो के बीच में लाई करेगा। ठीक है, ये तो बात हम लोग को समझ में आ गया है, बट अब ये नंबर को हम लोग किस प्रकार से इंडिकेट करेंगे, तो देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, वन बाय टू, मतलब मैंने आपको बता दिया कि ये जीरो से लेके वन के बीच में लाई करेगा। तो चलिए अभी हम लोग, मैं आपको लेके भी जाता हूँ, इसको मैं थोड़ा से बड़ा कर लेता हूँ, मैंने इसको बड़ा कर लिया। अब मैंने कहा कि ये जो है ये जीरो से वन के बीच में लाई कर रहा है, तो नीचे वाला जो नंबर होगा, मतलब जो डिनोमिनेटर वाला नंबर होगा, आपको इसको उतना पार्ट में डिवाइड कर देना होगा। आपको क्या करना होगा, इसको उतना पार्ट में डिवाइड कर देना होगा। उतना पार्ट का मतलब मैं इसको एक बार छोटा कर देता हूँ, देखिए उतना पार्ट का मतलब क्या होगा कि यहाँ टू दिया हुआ है तो जीरो से वन के वन को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर दूंगा। देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, दो पार्ट में डिवाइड कर दे रहा हूँ, दो हिस्सा में इसको बांट दिया मैंने। तो दो हिस्सा में बांट देने से क्या हुआ कि ये जो पॉइंट बनेगा ना, ये आपका वन बाय टू कहलाएगा। ये आपका क्या कहलाएगा, वन बाय टू पार्ट कहलाएगा। ठीक है, उसी प्रकार से अभी यहाँ पे ज़ीरो से लेके वन माइनस वन जो था तो इसको भी मैं दो पार्ट, क्योंकि यहाँ पे न्यूमरेटर को देखना होता है, यहाँ दो है तो दो हिस्सों में बांटूँगा तो ये वाला पॉइंट मिला तो ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, ये माइनस वन बाय टू वाला पार्ट हो जाएगा। अच्छा एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे इस तरह से नंबर लिखता हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अगर सेवन बाय टू। अब सेवन बाय टू में यहाँ पे देखिए क्या है कि नीचे में जो डिनोमिनेटर है वो छोटा तो नहीं है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि इसको हम लोग अगर फ्रैक्शन में तोड़ दे, सेवन बाय टू है ना, तो सेवन बाय टू, तो सेवन को अगर मैं टू से डिवाइड करूँ, सेवन को अगर मैं टू से डिवाइड कर दूँ तो क्या होगा, यहाँ पे हमारे पास थ्री आ जाएगा, यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, थ्री आ जाएगा, और रिमाइंडर में क्या बचेगा, वन बचेगा। तो आप सबको पता ही होगा कि रिमाइंडर को ऊपर लिखा जाता है और जिससे डिवाइड करते हैं उसको नीचे, और फिर ये जो आता है ये आपका यहाँ लिखा जाता है। ठीक है, तो अब जो नंबर मिला वो मेरे को क्या मिला, थ्री वन बाय टू मिला। तो जब भी ऐसा मिला तो आप तो सबसे पहले तो थ्री तक पूरा हिस्सा आप कवर कर लेंगे, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक आपको कुछ करने का जरूरत नहीं है। आपको पता चल गया कि भाई इसमें थ्री तक तो ये नंबर लाइन मेरा गया ही है। अब इसके बाद में थ्री के बाद में और आपको कितना दूरी तय करना है, हाफ करना है, that means one by two करना है। तो फिर टू आया तो अब थ्री से फोर के बीच को हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। क्या करेंगे हम लोग, इस प्रकार से डिवाइड कर देंगे। तो अब ये वाला जो हिस्सा आया इसी को हम लोग बोलेंगे कि ये आपका seven by two rational number का पार्ट है। ठीक है, तो I hope कि आप सबको समझ में आया होगा कि किस प्रकार से हम लोग कोई भी रैशनल नंबर को नंबर लाइन में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अच्छा, और एक चीज है, देखिए जब भी यहाँ पे भी अगर मान लीजिए कि मैं यहाँ पे एक नंबर और ले लेता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे एक मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, ये कंफ्यूजन और आपका क्लियर हो जाएगा। अब मान लीजिए कि जीरो से लेकर यहाँ पे माइनस वन है और आपको माइनस वन बाय फोर दिखाना है। क्या दिखाना है, माइनस वन बाय फोर। तो फोर दिखाना है तो देखिए यहाँ पे क्या है कि नीचे डी जो है वो ग्रेटर है किससे, एन से, तो जाहिर सा बात है, और साथ ही साथ ये एक नेगेटिव नंबर है। ये कौन सा नंबर है, ये एक नेगेटिव नंबर है। तो नंबर कहाँ लाई हो रहा है, माइनस वन से जीरो के बीच में ही लाई हो रहा है, है ना। तो अब क्या करेंगे आप यहाँ चार हिस्सों में इसको बांटेंगे, एक हो गया, दो हो गया, और मैं यहाँ पे तीन कर दूं, ये आपका एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट और चार पार्ट में ये नंबर बढ़ गया। आप इक्वली डिवाइड करिएगा, मैं ऐसे कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसको हम लोग किस प्रकार से लिखेंगे, ये जो पहला हिस्सा आया ये आपका माइनस वन बाय फोर आया, ये जो हिस्सा आएगा ये आपका माइनस टू बाय फोर आएगा, और फिर ये जो हिस्सा आएगा ये आपका माइनस थ्री बाय फोर आया, और ये वाला हिस्सा जो था माइनस फोर बाय फोर, तो आप देखिए minus four by four cancel करेंगे तो माइनस वन ही मिलता है। तो इस प्रकार से हम लोग को क्या दिखाना था, माइनस वन बाय टू, तो ये हो गया आपका माइनस वन बाय फोर, तो ये हो गया आपका माइनस वन बाय फोर। अगर आपको माइनस टू बाय फोर बोलता तो ये हो जाता माइनस टू बाय फोर, अगर आपको माइनस थ्री बाय फोर बोलता तो ये हो जाता आपका माइनस थ्री बाय फोर। तो नंबर का क्रम कुछ इस प्रकार से बढ़ाइएगा जब नंबर आपका माइनस में होगा, ठीक है ना। अब देखिए आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कहाँ गया, हाँ, rational number in standard form. तो rational number in standard form क्या होता है, यहाँ पे देखिए कुछ नंबर मैंने लिख के रखा है, है ना, जैसे two by five, minus four by three और सेवन बाय नाइन, फिर माइनस सेवन बाय इलेवन। तो ये सब नंबर में क्या क्या चीज आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, देखिए the denominator of this rational number are positive. First of all ये सारा नंबर का जो डिनोमिनेटर है वो एक पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव इंटीजर है, and one is the only common factor between the numerator and denominator. और दूसरा बात है, इनके बीच का अगर हम लोग कॉमन फैक्टर निकाले तो वो क्या है, वन ही आएगा, रेदर देन वन और कोई सा भी कॉमन फैक्टर इनके बीच में नहीं आने वाला है। देख लीजिए, आप ऑब्जर्व कर लीजिए। तो इस तरह क्या होगा, since occur only one in the numerator, further the negative sign occur only in the numerator. और जो नेगेटिव साइन आ भी रहा है वो कहाँ आ रहा है, न्यूमरेटर में आ रहा है। कहाँ आ रहा है, न्यूमरेटर में आ रहा है। तो such rational number are said to be standard form. अगर इस प्रकार से कोई भी रेशनल नंबर अगर आपको मिलता है तो उसे हम स्टैंडर्ड फॉर्म का रेशनल नंबर कहते हैं। और इसे हम लोग कुछ इस प्रकार से भी कह सकते हैं कि rational number is said to be in the standard form if it if it denominator is positive and integer and a positive integer and the numerator and denominator have no common factor other than one. ठीक है, अब मैं आप लोगों को कुछ एग्जाम्पल के थ्रू भी समझाता हूँ। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे टू बाय एट लिखता हूँ तो टू बाय एट जो है ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, क्योंकि टू और एट का अगर आप कॉमन फैक्टर देखेंगे तो सिर्फ वन नहीं है। ये देखिए, इसको मैं वन से तो डिवाइड कर सकता हूँ इन दोनों को, तो ये एक कॉमन फैक्टर हो गया। मगर आप गौर करिएगा कि इसको मैं टू से भी डिवाइड कर सकता हूँ, एट को टू से भी हम डिवाइड कर सकते हैं, तो वन को छोड़ के भी और भी कॉमन फैक्टर इसमें आ रहा है। तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको हम लोग और काट सकते हैं। अगर मैं इसको काटूं तो ये वन बाय फोर आ जाएगा, और वन बाय फोर को और हम लोग काट नहीं सकते तो वन बाय फोर जो होगा वो स्टैंडर्ड फॉर्म कहलाएगा। उसी प्रकार से अगर कोई मैं नंबर लिखूं, जैसे फाइव बाय सेवन लिखता हूँ और यहाँ पे अगर माइनस साइन लिखता हूँ तो ये भी स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है कि स्टैंडर्ड फॉर्म का नियम कहता है कि नीचे में हम लोगों को नेगेटिव वैल्यू नहीं रखना है, नेगेटिव वैल्यू नहीं रखना है। तो इस नंबर को हम लोग माइनस फाइव बाय सेवन लिखेंगे तो ये इस नंबर का स्टैंडर्ड फॉर्म कहलाएगा। तो इस नंबर का ये स्टैंडर्ड फॉर्म कहलाएगा। I hope कि आप सबको स्टैंडर्ड फॉर्म भी समझ में आया होगा। उसके बाद अब हम लोग देखेंगे कि दो रेशनल नंबर को कंपेयर किस तरह से किया जाता है। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल है ए का, जिसमें minus seven by twenty one है और दूसरा रेशनल नंबर जो है वो है आपका थ्री बाय नाइन। अगर इसका स्टैंडर्ड फॉर्म में मैं लाऊं, सबसे पहले तो आप स्टैंडर्ड फॉर्म में ही लाइएगा, तो ये हो जाएगा सेवन वन जा और सेवन थ्री जा, और इसका भी स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर मैं लाऊं तो ये हो जाएगा थ्री वन जा और थ्री थ्री जा। तो this means कि ये दोनों रेशनल नंबर आपस में इक्वल है। अब उसी प्रकार से यहाँ पे देखिए ये जो है स्टैंडर्ड फॉर्म में ही है, लेकिन हम लोगों को कंपेयर करने के लिए इसका जो डिनोमिनेटर है, इसका जो डिनोमिनेटर है जैसे पाँच और सात, इनको इक्वल करना होगा। इनको इक्वल करने के लिए इनका एलसीएम निकालना होगा। तो इनका एलसीएम तो निकलेगा नहीं, तो क्या करूँगा मैं, फाइव को सेवन से मल्टीप्लाई कर दूँगा। फाइव को सेवन से मल्टीप्लाई करने पे हम लोग को पता चलेगा कि इस पैंतीस आ रहा है। तो अब देखिए यहाँ पे मैंने लिखा पैंतीस और यहाँ पे यहाँ पे मैं पैंतीस नहीं लिख रहा हूँ, मैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूँ, इसीलिए मैं पूरा का पूरा नंबर लिख देता हूँ माइनस फाइव बाय सेवन। और आप बताइए कि अगर मेरे को नीचे में पैंतीस करना है तो पाँच को मैं किससे मल्टीप्लाई करूँगा, जाहिर सा बात है ना, सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तभी ना मेरे को फाइव सेवन जा थर्टी फाइव मिलेगा। तो ऊपर भी हमको सात से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ऐसा करने से यहाँ पे क्या आ जाएगा, minus twenty eight, minus twenty eight by thirty five मिलेगा। और उसी तरह से अभी नीचे में यहाँ पे क्या है, माइनस है आपका, और फिर यहाँ सेवन है। तो अब नीचे में अगर मेरे को थर्टी फाइव करना है तो सेवन को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करना होगा, तो ऊपर में फिर मेरे को फाइव से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये minus twenty five by thirty five मिल जाएगा हम लोग को, ठीक है ना। अब इन दोनों में बड़ा कौन है, देखिए आप गौर करिएगा, अगर मैं ऐसे लिखूं माइनस वन, ठीक है, फिर माइनस टू और फिर जीरो, तो आप बताइए माइनस वन और जीरो में ग्रेटर कौन होता है, जीरो होता है। माइनस टू और वन में ग्रेटर कौन होता है, ये होता है। तो यहाँ पे जो बड़ा नंबर है, यहाँ पे माइनस साइन है ना, इसीलिए जो बड़ा नंबर है वही क्या होगा, वो छोटा होगा, because ये नेगेटिव वैल्यू है। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि minus twenty eight by five जो है, ये माइनस ट्वेंटी एट फाइव जो है ये आपका छोटा है किससे, minus twenty five by thirty five से, ठीक है। यही इसी केस में अगर मान लीजिए कि ये आपका माइनस नहीं होता, माइनस नहीं होता तो हम क्या कहते कि ट्वेंटी एट बाय थर्टी फाइव, यहाँ पे मैं फाइव लिख दिया हूँ, थर्टी फाइव ये ग्रेटर होता, ठीक है ना। मतलब नीचे का न्यूमरेटर और हम लोग को गौर नहीं करना है, सिंपल सिंपल ऊपर का जो न्यूमरेटर है उसी को देख के बता देना छोटा बड़ा कौन है। तो माइनस में क्या होता है कि जो बड़ा होता है वो छोटा होता है, और प्लस में तो आप सबको पता ही होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन आप लोगों को आएगा ही नहीं, ठीक है। अब उसके बाद में हम लोग आगे देखते हैं, ठीक है। आगे है एडिशन। एडिशन करने के लिए क्या करना होगा, देखिए अगर नीचे में डिनोमिनेटर सेम है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सिंपल क्या करेंगे उसको लिखेंगे और ऊपर का नंबर जैसे दिया हुआ है, आप जो ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए बोला जा रहा है आप ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। यहाँ पे सात और पाँच बारह बटा तीन आ जाएगा, ठीक है ना, सात और पाँच बारह बटा तीन। अभी लेकिन नेक्स्ट वाला जो केस है, यहाँ पे जो बी नंबर है, यहाँ पे देखिए नीचे का जो डिनोमिनेटर वो सेम नहीं है, तो क्या करना होगा, पाँच और तीन का एलसीएम निकालना होगा। तो यहाँ पे एलसीएम निकालेंगे तो कितना आएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन ही आएगा। तो अब क्या करना है, नीचे में इस प्रकार से आप फिफ्टीन लिख दीजिएगा। उसके बाद में ये जो पहला नंबर जो फाइव था ना, ये नंबर से अभी जो एलसीएम आया इसको आप डिवाइड करिएगा। तो यहाँ पे फिफ्टीन को फाइव से अगर मैं डिवाइड करता हूँ तो थ्री आता है। अब ये थ्री को क्या करना होगा कि ऊपर का जो नंबर है, देखिए जो ऊपर का नंबर है सेवन, अरे यार हाँ सेवन, इसके साथ हमको मल्टीप्लाई कर देना होगा, ठीक है। और उसके बाद में फिर क्या करेंगे हम लोग, ये जो फिफ्टीन था, अब ये जो नंबर है ना थ्री, इसके साथ हम इससे डिवाइड करेंगे फिफ्टीन को, तो क्या मिलेगा हमको, फाइव मिलेगा। तो हमको क्या मिलेगा भाई, फाइव मिलेगा। अब सिंपल उसी प्रकार से अब ये जो फाइव मिला है हम लोग को, ये जो फाइव मिला है इसको हम लोग इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे टू के साथ, तो यहाँ पे टू इंटू फाइव हो जाएगा। अब देखिए ये क्या हो गया, सेवन थ्री सा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा, प्लस यहाँ पे टू से टू फाइव जा कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, और उसके बाद नीचे में फिफ्टीन तो था ही हमारे पास। अब इसको अगर मैं जोड़ दूं तो ये हो जाएगा आपका थर्टी वन बाय फिफ्टीन, ठीक है ना। ट्वेंटी वन और टेन जोड़ने से थर्टी वन और नीचे में है फिफ्टीन। तो इस प्रकार से हम लोग एडिशन करेंगे। उसके बाद अगर मैं जाऊं नीचे तो सब्ट्रैक्शन, तो सब्ट्रैक्शन में कुछ नहीं है, यहाँ पे माइनस दिया तो माइनस करना है, प्रोसेस तो वही है। अगर नीचे का वैल्यू डिनोमिनेटर सेम है तो कुछ नहीं करना है, उसको डायरेक्ट यहाँ लिख देना है, और ऊपर का वैल्यू जैसे दिया है वैसे लिखना है, और फिर इसको सॉल्व कर देंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू बाय नाइन।
अब यहाँ पे देखिए क्या है कि सात और आठ है तो भाई इसका एलसीएम निकालेंगे तो सेवन एट या फिफ्टी सिक्स आता है, इसको ऐसे लिख देंगे। अब फिर 56 को अगर मैं सेवन से डिवाइड करूँ तो एट आएगा। अब एट को क्या करना होगा, ऊपर वाला नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना होगा। सिमिलरली फिर क्या होगा कि 56 को अब हम लोग 8 से डिवाइड करेंगे, 8 से डिवाइड करने पे यहाँ पे क्या आएगा, सात आएगा, है ना। अब सात को किससे मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग, ऊपर वाला वैल्यू के साथ जो कि तीन है, ठीक है। तो अब यहाँ फाइव एट जा कितना हो जाएगा, फाइव एट जा फोर्टी हो जाएगा और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन हो जाएगा और यहाँ पे फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। अब यहाँ पे फोर्टी से ट्वेंटी वन जाएगा तो I think nineteen आएगा, तो ये हो जाएगा नाइनटीन बाय फिफ्टी सिक्स, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अब सब्ट्रैक्शन देख लिए, अब आगे अगर हम लोग जाए तो मल्टीप्लिकेशन सिंपल है। मल्टीप्लिकेशन कैसे करना है, देखिए वन बाय टू लिखे हम लोग और यहाँ पे फोर बाय थ्री है। तो यहाँ पे एक चीज आपको गौर करना है कि जैसे कि ए बाय बी इंटू यहाँ पे सी बाय डी है, तो देखिए अगर ये दोनों नंबर कटता है तो हम काट देंगे, ये दोनों नंबर अगर कटता है तो काट देंगे, और इसी प्रकार से क्रॉस में अगर कटता है तो काट देंगे और सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे जो बचेगा, जो नंबर बच जाएगा उसको सीधा सीधा हम लोग क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। हमेशा याद रखिएगा सीधा सीधा करना है। कुछ बच्चे क्या करते हैं कि वो मल्टीप्लिकेशन भी क्रॉस कर देते हैं, इसीलिए इनका उनका जो होता है गलत हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए जैसे टू है तो मैं यहाँ पे टू वन जा और टू फोर जा इसको काट सकता हूँ, और जो बच जाता है रेस्ट ऑफ the number उसको हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो टू वन जा टू हो जाएगा और यहाँ थ्री वन जा थ्री हो जाएगा। अभी सिमिलरली यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी कट रहा है, मैं यहाँ नीचे लिख दूं अगर थ्री बाय एट है और उसके बाद यहाँ पे टू बाय नाइन है, है ना। तो यहाँ पे देखिए थ्री वन जा थ्री और थ्री थ्री जा नाइन आ जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जा रहा है टू वन जा एंड टू फोर जा। तो अब जो रेस्ट ऑफ द नंबर बच गया है, जैसे कि यहाँ एक बटा चार बचा है और यहाँ पे वन बाय थ्री बचा है, तो अब यहाँ पे क्या हो जा रहा है देखिए वन इंटू वन हो जाएगा और फोर थ्री जा ट्वेल्व हो जाएगा, सिंपल। उसके बाद में अब आगे अगर हम लोग देखें डिवीजन, तो डिवीजन कैसे होगा भाई, डिवीजन का एक चीज आपको फॉलो करना है, जो नंबर दिया हुआ रहेगा आप उसको उस प्रकार से ऐसे उतारिए फोर बाय नाइन। अब ये जो डिवाइड है इसको आप मल्टीप्लाई में चेंज करिएगा और जो डिनोमिनेटर है उसको न्यूमिनेटर का प्लेस में और जो न्यूमिनेटर है उसको डिनोमिनेटर का प्लेस में कर दीजिएगा, that's it. देखिए इस प्रकार से, जैसे यहाँ पांच जो था वो न्यूमिनेटर में था तो मैंने इसको यहाँ डिनोमिनेटर में लिखा, सात जो था वो आपका डिनोमिनेटर था तो उसको मैंने यहाँ न्यूमिनेटर में लिखा, और यहाँ पे साइन बदल गया, यहाँ डिवाइड था, यहाँ पे मैंने इसको इंटू कर दिया। अब जैसे सॉल्व करते वैसे कर दीजिए, फोर सेवन जा क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एट और यहाँ नाइन फाइव जा कितना हो जाएगा? नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। अब उसी प्रकार से इसको भी मैं करूँगा तो यहाँ पे माइनस सिक्स बाय फाइव है, यहाँ पे इंटू, अब ये क्या हो जाएगा भाई? थ्री बाय टू हो जाएगा ना, माइनस साइन ऐसे ही रहने देंगे हम लोग। अब यहाँ पे माइनस माइनस प्लस होता है, सिक्स थ्री जा एटीन, तो यहाँ पे एटीन आ जाएगा। और यहाँ पे ये तो कट रहा था, काट सकते थे हम लोग, ठीक है कोई बात नहीं। यहाँ फाइव टू ज़ा मैं टेन लिख देता हूँ, उसके बाद में काट देता हूँ, फाइव टू ज़ा टेन, तो काटेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ नाइन आ जाएगा और यहाँ पे फाइव आ जाएगा। और ये माइनस माइनस क्या होगा, आपस में मल्टीप्लाई होता है तो आप सबको पता ही होगा कि प्लस हो जाता है। ये चीज़ पता है ना कि प्लस को माइनस से मल्टीप्लाई करने से माइनस मिलता है और माइनस को माइनस के साथ मल्टीप्लाई करने से प्लस मिलता है, ठीक है। तो बस रेशनल नंबर में इतनी करना है। और रहा बात है एक्सरसाइज, तो ठीक है नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोगों को इसका एक्सरसाइज भी करा दूंगा, एक्सरसाइज का क्वेश्चन भी हम लोग देख लेंगे वन बाय वन और अच्छे तरह से इसको समझ लेंगे। अगर मेरा ये वीडियो आप लोगों को समझ में आया हो, अच्छा लगा हो, तो मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।